अलो दोस्तो मैं आया हूँ आज जीओ नागवा बीच पर और आज मैं आपको देखाने वाला हूँ नागवा बीच और गंगेश और मादेव की खुब सूरती और साथो साथ बताने वाला हूँ यहाँ पर मिलने वाली सुईदाओं के बारे में तो बने रहे हैं वीडियो पर यह है नागुवा बिच का पार्किंग एरिया यहां से सिर्फ 500 मिटर की दूरी पे है नागुवा बिच जो दूरी हमें बैदल ही तैय करनी पड़ेगी नागुवा बिच पे जैसे ही आप एंटर होंगे तो सबसे पहले आपको नजर आएगा यह सीटिंग एरिया जहां पर आप गंटों तक अपनी फैमेली के साथ बैट के समंदर के लहरों का लुप उठा सकते हैं और यहीं पर बैट के ब्रेक पर्स्ट और लंज का महा भी ले सकते हैं नागुवा भीच के रास्ते में आपको बहुत सरे लोकल फूट के इस्टोल नजर आएंगे जहां पर आप गुजराती, चाइनिज, पंजाबी और साउच इंडिन बोचन का आनद ले सकते हैं वेल्कम टू माई योट्यूब पेलब मेरे पिछे तो आप ये फुच्चुरत लजाडा देख रहे हैं वह है नागुवा भीच यूवकल जो वेरावाल से 85 किलोमेटर, कोडिनाज से 45 किलोमेटर और उना गुजरात से पड़ता है 15 किलोमेटर की दूरी की आप अगर द्यूव में गुमने की सब जगाव के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके बारे में मैंने प्रॉपरली एक वीडियो बनाई हुई है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और उपर आई बटन में आपको नागुए प्रॉप्रूप्रूप्रूप्रूप् नजर आ रही होगी आप वहां जाकर भी उसे वोच कर सकते हैं यह एडवेंचर एरिया यह आप अपनी मस्ती में मस्त होकर एडवेंचर की मज़ा ले सकते हैं द्यू नागुए पीच पे आप स्पीड बॉट बनाना राइट बंपर राइट और पेरामेटर फ्लाइंग का भी मज़ा ले सकते हैं जिसकी प्राइज आपको सामने स्क्रीन पे दिख रही है यहां पर बड़े तो बड़े लेकिन बच्चे भी अपनी मस्ती में मस्त हो जाते हैं इस वीडियो में मैंने द्यू के दो पॉइंट को कवर किया हुआ है और आने वाले वीडियो में मैं द्यू के और भी पॉइंट को कवर करने वाला हूँ और आपको नई नई अपडेट्स देने वाला हूँ आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेर करें और मेरी चैनल को सब्क्राइब करें इसलिए तो सब लोग कहते हैं कि दिली देखा, मुंबई देखा, पर दियू नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा समंदर के खारे पानी में नाने के बाद, आप अगर मिठे पानी में नाना चाहते हैं, तो ये सुईदा भी डियू तुरिजम की और से यहां पर उपलग देखा दियू नागवा बीच के पेक सैट पे बने इस बिल्डिन में आप मिठे पानी से ना सकते हैं, जिसके लिए आपको अपनी जेब से खर्च करने पड़ेंगे पर परसन 20 रुपए नागवा बीच के बेक सैट पे ये बिलकुल नया फूद जोन खुला हुआ, यहां पर भी आप चाय नास्ता और सौब द्रिन का आनंद ले सकते हैं नागवा बीच से इस साथ किलोमेटर की दुरी पे है ये गंगिश्वर मादेव का मंदिर पाथ शीवलिंग से बने इस मंदिर में शीवलिंग की पुजा अर्चना और अभिश्वर खुद समंदर देवता आके करते हैं उमेद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो को जरू लाइक करें और नियो हमारी चैनल पर जरूर सब्सक्राइब करें इस अजाओने है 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 पर कि आ आप मेल!